वाराणसी में common university एंट्रेंस टेस्ट में बड़ी संख्या में छात्र छात्राएं भाग ले रहे हैं। वाराणसी में दो पारियों में टेस्ट कराया जा रहा है। परीक्षार्थियों को 1.5 घंटा पहले केंद्र पर पहुंचना अनिवार्य है। सुरक्षा के व्यापक प्रबंध किए गए हैं। परीक्षा केंद्रों पर केवल आधार और एडमिट कार्ड के साथ ही प्रवेश दिया जा रहा था। वहीं सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में परीक्षा करवाई जा रही थी। एनटीए के सेंटर हेड डॉक्टर एसके उपाध्याय ने बताया कि बनारस में कुल 3 केंद्रों पर यह परीक्षा कराई जा रही है, जो 20 जुलाई तक चलेगी। वहीं परीक्षा देकर बाहर आई छात्रों ने बताया कि सभी विषय के टेस्ट सही हुए हैं। गणित के पेपर ने थोड़ा परेशान किया है। वहीं सेंटर पर मिल रही सुविधाओं पर छात्राओं ने संतोष भी जताया है।
एनटीए द्वारा examination CUET common university entrance test कराया जा रहा है, जिसको दो फेज में संपन्न कराया जाना है। पहला फेज है 15 तारीख से लेकर 20 जुलाई तक, दूसरा फेज बाद में होगा अगस्त में। पहले फेज की अगर बात की जाए तो पहले फेज में बनारस में 3 सेंटर बनाए गए हैं। लगभग एक शिफ्ट में यहाँ पर 2200 से 2300 बच्चे एग्जाम दे रहे हैं।
मेरा नाम पूजा पाठक है। पेपर हमने दिया था, पेपर लगभग ठीक गया है और टाइम लिमिट के हिसाब से ही था उसमें।
आज मेरा कंप्यूटर साइंस का था पेपर, मैथमेटिक्स था और हिंदी था, जनरल टेस्ट था। और जनरल टेस्ट और हिंदी काफ़ी बेस्ट था, मैथमेटिक्स भी अच्छे ही थे, मतलब ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं थे। जितना लोग बताते हैं कि एनटीए बहुत टफ है, ऐसा कुछ नहीं है, एनटीए बहुत अच्छा है।